आपका माइंड डाइवर्ट करके आपको मीम कॉइन से दूर करके मार्केट के अंदर बड़े बड़े वेल्स किस तरह से गेम कर रहे हैं, इसका अंदाज़ा आप यहीं से लगा सकते हो। मीम कॉइन्स रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं। मीम कॉइन्स के हम कुछ रिटर्न्स आपके साथ डिस्कस करेंगे कि रियलिटी है क्या। अगर मीम कॉइन्स ख़राब है मार्केट के अंदर तो वो इतना पंप हो क्यों रहे हैं? अगर मीम कॉइन्स में दम नहीं है तो वो इतना पंप क्यों हो रहे हैं, उनके अंदर इतना पैसा क्यों आ रहा है और वो अपने होल्डर्स को इतना अमीर क्यों बना रहे हैं, इतना बड़ा रिटर्न क्यों दे रहे हैं? ये कहीं ना कहीं एक दोगलापन है मार्केट के अंदर, है ना, कि बस आपको भटकाया जाए, आपको दूर किया जाए कि भैया मीम कॉइन्स तो ऐसे हैं वैसे हैं, ठीक है। ऐसे आपको बहुत सारे लोग जो मीम कॉइन्स लवर होंगे ना, वो आपको ऑल्ट कॉइन्स के खिलाफ मतलब ऐसे कहते होंगे कि ऑल्ट कॉइन्स ऐसे हैं वैसे हैं। हम ऐसा नहीं कहते। देखो, जहां आपको प्रॉफिट मिल रहा है, दिख रहा है ना प्रॉफिट, चाहे वो मीम crypto हो चाहे ऑल्ट कॉइन हो, हम किसी को ऐसा नहीं कहते कि भैया ऑल्ट कॉइन्स ख़राब हैं या ये ख़राब है वो ख़राब है। नहीं, एक ट्रेडर एक इन्वेस्टर की नज़र ना आ, निशाने पे होनी चाहिए सिर्फ, मतलब टारगेट पे होनी चाहिए। आ, टारगेट पे निशाना होना चाहिए और वो निशाना आ, वो डिपेंड, वो मैटर नहीं करता कि आ, वो मीम crypto है वो ऑल्ट कॉइन है। अगर मीम crypto से आपको दस हज़ार परसेंट का रिटर्न दिख रहा है, मिल सकता है, और आप आपने देखा बाद में मिल भी गया, तो क्या आप नहीं लोगे? ऐसा कोई नहीं है, अगर जिसको कहीं भी दिख रहा है वो लेगा, ज़रूर लेगा, ठीक है। तो रियलिटी कुछ हटके है, बस मैं आपको इतना ही कहूँगा, अपनी रिसर्च आप ज़रूर कीजिए, ठीक है। बड़े बड़े रिटर्न से आपको कैसे दूर करना है, छोटे से रिटर्न्स देके आपको कैसे खुश करना है, और अगर आप छोटे में ही खुश होते रहोगे तो आप करोड़पति लखपति नहीं बन सकते मार्केट से। This is the reality. Turbo के प्राइस 30 दिन का चार्ट है, 1100% इसके प्राइस बढ़े हैं। नेक्स्ट आता है इस लिस्ट में सोलाना का मीम कॉइन जिसका नाम है पोंक। अभी बाई बिट के ऊपर आया, पोलोनिक्स पे आया, और 90 दिन का आप हाल देखिए पोंक का, और जब से बाई बिट पे आया 0.1 डॉलर से 0.5 डॉलर तक के हाई लगा दिए इस कॉइन ने, है ना। और 1200% इसकी कीमतें बढ़ गई हैं, मतलब 1200, 2000, 5000, 6000, 10000, 20000। This is the normal behaviour of meme crypto currencies. ये कम में बात नहीं करते, ये हज़ारों में बात करते हैं, हज़ारों परसेंट रिटर्न देते हैं, 100-200 वाले नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट आता है मायरो। मायरो को भी आपने बहुत बार पंप होता हुआ देखा था होगा, अभी आपने 2 दिन पहले देखा डॉज वे फैट, मायरो सब पंप हो रहे थे सोलाना के मोस्टली मीम कॉइन। और ये भी एक साल का चार्ट है, जब से ये आया मार्केट में 6500% के रिटर्न दे चुका है अपने होल्डर्स। नेक्स्ट आता है डॉज वे फैट। डॉज वे फैट के नंबर काफ़ी बड़े हैं, ठीक है। जो डेटा कॉइन मार्केट कैप पे है वो हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। 2000% इसके प्राइस बढ़े हैं। और अगर हम पूरी लिस्ट खंगालने लगे मीम कॉइन्स की तो भैया तो ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, ठीक है।
बस आप शॉर्ट में इतना समझ लीजिए कि आपको भटकना नहीं है, ठीक है, आपको अपना प्रॉफिट देखना है बस। जहाँ से आपको मिल रहा है, जहाँ से आपको पॉसिबिलिटीज़ नज़र आ रही हैं कि बड़ा रिटर्न मिल सकता है, तो आप अपनी डबल रिसर्च कीजिए, अपनी पॉसिबिलिटीज़ पे कायम रहिए, ठीक है। बहकावे में या भटकाने में भटके भटकिए मत, क्योंकि अगर आप भटक गए तो आप छोटे रिटर्न्स तो ले लोगे, लेकिन बड़े रिटर्न्स आपके हाथ से निकल जाएंगे, क्योंकि जैसे ही आप भटके वैसे ही वेल्स अपना गेम करेंगी और प्रॉफिट बुक करके चलती बनेंगी। इस तरह की वेल्स की स्ट्रेटजीज़ हैं, क्योंकि अगर वो आपको भी बड़े रिटर्न्स देने लग गए तो भैया आप भी वेल्स बन जाओगे। तो थोड़ा सा आपको अलर्ट रहना पड़ेगा इस बुल सीज़न, ठीक है। अपना दिमाग से काम लेना पड़ेगा, अपने माइंड को सेट करके चलना पड़ेगा मार्केट में। तो महीने का एंड आ चुका है ऑलमोस्ट, और Xrp की वेल्स भी एक्शन, दो सौ बासठ मिलियन Xrp, one thirty seven million dollar के, ये भी क्रैकन से अननोन वॉलेट के ऊपर जाते। नेक्स्ट हम बात करेंगे bitcoin ETF वर्ल्ड में चल क्या रहा है। bitcoin के प्राइस दो दिन से थोड़ा स्टेबल ही हैं, सतासठ अड़सठ के लेवल पे, और नाइन ETF ने क्या किया, डिक्रीज़ किए आज six six seven B T C forty five million dollars के। ब्लैक रॉक ने ऐड किए three hundred and sixty four B T C twenty four million dollar के। करंटली होल्डिंग्स हो गई हैं two lakh ninety thousand dollar के करीब, ठीक है। ग्रे स्केल के हैं पंद्रह सौ पचास bitcoin डिक्रीज़ किए, टोटल होल्डिंग्स हैं two lakh eighty seven thousand dollar bitcoin. तो बिल्कुल आज पूरी खेप खेप निकल रही है, bitcoin निकले, लाइट कॉइन निकले हैं दो ट्रांजैक्शंस में, Xrp निकले हैं और Trx जिसको आप ट्रॉन बोल सकते हो। Trx की जहाँ तक हम बात करते हैं, Trx की परफॉर्मेंस पिछले दो तीन सालों से ही स्टेबल रही है, लेकिन हाँ एक बड़ा ऑल्ट कॉइन ज़रूर है। उम्मीद है इस बुल रन कुछ अच्छा परफॉर्मेंस देगा Trx, ठीक है। तो कितने हैं, two hundred and seventy one million Trx हैं, थर्टी मिलियन डॉलर की, ये भी क्रैकन से जा रहे हैं अननोन वॉलेट। डोनाल्ड ट्रंप के स्टेटमेंट्स मार्केट के अंदर वायरल हैं, और नो डाउट डोनाल्ड ट्रंप के आप मार्केट में उठा के देख लीजिए, इतने सारे कॉइन्स आ गए हैं। कोई डोनाल्ड ट्रंप करके है, कोई सुपर ट्रंप करके है, कोई डैडी ट्रंप करके है, कोई ब्लैक ट्रंप करके है, है ना। तो पेपे, सुपर ट्रंप, कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है, ब्रेट, और ये कुछ ऐसे टॉप मीम कॉइन गेनर्स हैं जो कहीं ना कहीं अगर गेनर लिस्ट में आया है, अच्छे गेन्स मिले हैं तो सिर्फ और सिर्फ बदौलत डोनाल्ड ट्रंप। जो भी चीज़, जो भी अपडेट, जो भी न्यूज़ मार्केट में चलती है, हाइप बनती है, उसी के नाम से कॉइन आते हैं और वो पंप करते हैं, और बहुत सारे वेल्स इनमें गेम करके, लेकिन ये रिस्की हो सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये पंप डंप वाले कॉइन्स होते हैं, जैसे ही हाइप ख़त्म, न्यूज़ ख़त्म, इन कॉइन्स का कोई अता पता नहीं होता, ठीक है।
तो इसलिए crypto market में आपकी डबल रिसर्च होनी चाहिए नए cryptocurrencies के ऊपर, ठीक है। कौन सा सही है कौन सा गलत है, अगर आप अच्छे से रिसर्च करेंगे तो आपको डेफिनेटली पता चलेगा। जब से ईटीएफ अप्रूवल मिले हैं बहुत अच्छे इनफ्लोज आए हैं bitcoin के, लेकिन जेपी मॉर्गन ने यहाँ पे कुछ एक्सपेक्ट किया है किसके अंदर। JP Morgan expect only three to six billion dollar in Ethereum ETF inflow this year. Ethereum ETF approval मिल गया और एक्सपेक्टेशंस ये हैं जेपी मॉर्गन के कि three to six billion dollars Ethereum ETF में आ सकते हैं दिस ईयर. तो अभी अभी हमने डिस्कस किया बीस हज़ार bitcoin की हलचल हुई यार, बहुत बड़ी हलचल है और रिजल्ट आप देखिए bitcoin ने ब्रेक कर दिया सिक्सटी नाइन थाउजेंड डॉलर का बैरियर। अब एक्सपेक्टेशंस हैं भैया, कल का आखिरी दिन है कि सत्तर हज़ार पे क्लोजिंग जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे वो कहीं ना कहीं फुलफिल हो सकती है, लेकिन फिर भी चौबीस घंटे से ऊपर का टाइम है तो बहुत घंटे हैं और बहुत अच्छे गेम कर सकता है crypto market bitcoin, ठीक है। थोड़ा सा अलर्ट रहिएगा। तो bitcoin ने सिक्सटी नाइन थाउजेंड डॉलर का बैरियर तोड़ दिया। तो जैसे हमने कहा था कि मार्केट में जैसे जैसे रिवील न्यूज़ आएंगी वैसे वैसे आप तक खबरें पहुंचती जाएंगी। Singapore का लार्जेस्ट बैंक है डीबीएस, और क्या खबर आ रही है Singapore का ये जो लार्जेस्ट बैंक है DBS reportedly hold near six hundred and fifty million dollar worth of Ethereum according to Nansen. Nansen का रिपोर्ट, नानसन के डेटा ये बता रहा है कि DBS has already made two hundred million dollars on its Ethereum holdings. भैया 650 मिलियन डॉलर के ethereum डीबीएस बैंक के पास है और 650 मिलियन डॉलर को अगर हम कन्वर्ट कर लें इंडियन रुपीस में तो ये 500 करोड़ से भी ऊपर का नंबर हो गया और 200 मिलियन डॉलर की प्रॉफिट भी चल रही है डीबीएस की, है ना। तो बैंक्स छुपे रुस्तम है और Singapore कहीं ना कहीं crypto में ऑलरेडी पॉजिटिव है crypto को लेके। तो Singapore का लार्जेस्ट बैंक डीबीएस होल्ड करता है 650 मिलियन डॉलर के इथी। तो लास्ट एंड फाइनल में बात करेंगे crypto लिक्विडेशंस के बारे में। bitcoin ने पंप करके अभी अभी चार मिलियन डॉलर शॉर्ट्स वालों के लिक्विडेट भी कर दिए, चार मिलियन डॉलर, ठीक है। गेम तो चलेंगे जब तक क्लोजिंग नहीं होती और 24 घंटे में 147 मिलियन डॉलर के लिक्विडेशंस हैं, लॉन्ग वालों के 95 मिलियन डॉलर्स और शॉर्ट वालों के 52 मिलियन डॉलर्स। तो आज की इस वीडियो करेंगे यहीं पे एंड। किसी भी crypto में अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो हमेशा अपनी रिसर्च करें, वो बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट वीडियो किस पे होना चाहिए ये भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम एक्स के लिंक हैं, ज्वाइन नहीं किया तो कीजिए, कोई अपडेट मिस नहीं होगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।